Hello everyone, welcome to my channel logic pathshala. Start करते हैं evs की एक और वीडियो जिसमें आज का टॉपिक रहेगा वायुमंडल की संरचना के बारे में। इससे पहले की वीडियो में हमने पढ़ा था वायुमंडल और इसके घटकों के बारे में। आज हम पढ़ेंगे कि वायुमंडल की संरचना यानी वायुमंडल का जो विभाजन किया गया है वो किस प्रकार से किया गया है। और इस पार्ट से आपको एक क्वेश्चन ज़रूर देखने को मिलता है, तो इस पार्ट को नहीं छोड़ना बिल्कुल भी। और अगर आपको evs की बाकी videos देखनी है तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से ओपन करके सारी videos को देख सकती हैं। तो देखिए स्टार्ट करते हैं। पहली बात बात करते हैं कि वायुमंडल का हमारा विस्तार है वो कहाँ तक माना जाता है। तो अगर हम बात करें वायुमंडल का विस्तार माना जाता है हज़ार किलोमीटर तक। इसका विभाजन हमने छः लेयर में किया गया है और उस छः लेयर को हमें एक एक करके अच्छे से पढ़ना है हर लेयर के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें, हमारी सबसे पहले लेयर का नाम आता है क्षोभमंडल। आपको हिंदी में भी याद रखना है अगर आप हिंदी में पढ़ रहे हैं तो, और इंग्लिश वालों को तो इंग्लिश में याद रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो हिंदी में पढ़ रही हैं वो क्या करेंगे, दोनों नाम याद रखेंगे। Because देखिए नाम देखिए आपको दिख रहा है ना, ट्रोपोस्फेयर लिखा है, और हिंदी में ना इसको इस तरीके से भी कभी-कभी लिखा आता है ट्रोपोस्फेयर। तो देखिए अगर आपने हिंदी में याद कर लिया क्षोभमंडल और आपको ट्रोपोस्फेयर नहीं पता तो फिर गड़बड़ हो जाएगी, क्योंकि एग्जाम में ना आप इस तरीके से ज़्यादा पूछने लगे हैं इंग्लिश का हिंदी बना के। तो आपको दोनों नाम ध्यान रखने हैं कि भाई क्षोभमंडल का नाम इंग्लिश में ट्रोपोस्फेयर होता है, इसको भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये पहली लेयर आती है जो हमारी पृथ्वी की जो सतह है वहाँ से जो स्टार्ट करते हैं हम और ऊपर की तरफ चलेंगे, ठीक है। अभी मैं आपको एक डायग्राम दिखाऊंगी, उस डायग्राम से आपको सब क्लियर हो जाएगा। अगर हम बात करें ट्रोपोस्फेयर का जो विस्तार है ये ध्रुवों की ओर से तो आठ किलोमीटर तक फैला है और विषुवतीय रेखा की तरफ से अठारह किलोमीटर तक फैला है। अब हम बात करते हैं कि ध्रुवों की तरफ से आठ किलोमीटर कैसे है और विषुवत रेखा की तरफ से अट्ठारह किलोमीटर कैसे है। तो देखिए हमारी जो पृथ्वी है वो उस तरीके से है, ठीक है, और पृथ्वी के बीचों बीच में से क्या जाते हैं, विषुवत रेखा यानी इक्वेटर। और इधर हमारे पास कौन सा पोल है, नॉर्थ पोल यानी उत्तरी ध्रुव, और नीचे है साउथ पोल यानी दक्षिणी ध्रुव। अब देखिए इसके चारों तरफ ही तो वायुमंडल मौजूद है ना, इस तरीके से इसके चारों तरफ। अब ध्रुवों से क्या होता है, ये डिस्टेंस देखिए ध्रुवों से ये वायुमंडल आपको थ्री डी फिगर में देखना, अगर आप थ्री डी फिगर में देखें तो बिल्कुल ऊपर से भी यानी पृथ्वी के ऊपर भी तो वायुमंडल ही होगा ना पूरा ऊपर की तरफ। तो ध्रुवों से इसकी दूरी सिर्फ आठ किलोमीटर तक होती है ट्रोपोस्फेयर की। लेकिन अगर इक्वेटर से बात करें, बीच में से देखिए यहाँ से, जहाँ से मैंने डार्क लाइन बनाई है, यहाँ से अगर ऊपर की तरफ आप देखो तो यहाँ पे इसकी दूरी 18 किलोमीटर बैठती है, ठीक है। तो इस तरीके से इसका विस्तार है। क्षोभ मंडल में जो है वो सारी की सारी जितनी भी मौसमी घटनाएं हैं, जैसे मौसम बदलता है, बिजली कड़कती है, ये जितनी भी मौसमी घटनाएं होती हैं वो क्षोभ मंडल में ही होती हैं सारी। तो क्वेश्चन क्या बनता है कि भाई मौसमी घटनाएं जो है वो निम्न में से किस मंडल में होती है। और ऑप्शन में आपको इंग्लिश में नहीं लिखा हो, हिंदी में नहीं लिखा होगा, आपको इस तरीके से लिखा होगा ट्रोपोस्फेयर, ट्रोपोस्फेयर लिख देंगे, उसके बाद मीजोस्फेयर लिख देंगे, स्ट्रेटोस्फेयर लिख देंगे और सारे के सारे इंग्लिश वर्ड होते हैं लेकिन हिंदी में लिखे होते हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि भाई क्षोभ मंडल इसका आंसर है और उसे इंग्लिश में ट्रोपोस्फेयर कहते हैं। तो आपको ये बात ध्यान रखनी है। अब देखिए आपको बस ये डायग्राम है, इस तरीके से आप देखो इस डायग्राम को देख सकते हैं कि भाई यहाँ पर हमारे पास क्या है, ये हमारे पास पृथ्वी है। ध्रुव अगर हम यहाँ माने और विषुवत रेखा यहाँ माने तो विषुवत रेखा के ऊपर ये जो डिस्टेंस है ये 18 किलोमीटर है और अगर ध्रुवों से बात करें जो डिस्टेंस है ये 8 किलोमीटर है। और ये पहले जो लेयर है वो क्या है, ट्रोपोस्फेयर। और सारी की सारी मौसमी घटनाएं, बिजली कड़कना, बारिश का होना, वो सभी इसी में ही होती है। इसके बाद नीचे से ऊपर की तरफ जाते हैं हम, दूसरी आती है समताप मंडल, फिर मध्य मंडल, आयन मंडल, बहिर्मंडल। ठीक है, हमारी पाँच ही लेयर होती है, शुरुआत में मेरे से सिक्स हो गया था बाई मिस्टेक, हमारी पाँच लेयर होती है। इस तरीके से आप इस डायग्राम को देख सकते हैं। आगे अगर हम बात करें इसी मंडल में थोड़ा सा कि इस मंडल में जब हम ऊंचाई की तरफ जाते हैं तो प्रति किलोमीटर एक डिग्री सेल्सियस तापमान में वृद्धि होती है। मतलब वृद्धि का मतलब क्या होता है, बढ़ता है तापमान। ठीक है, परंतु यदि वास्तविक रूप में देखा जाए तो यह तापमान सूर्य की दिशा में ना जाए तो घटता है, इसके घटने की दर छः डिग्री कम होती है। तो देखिए आपको ध्यान ये रखना, आपको इतना डीप स्टडी नहीं करनी है, आपको बस ये ध्यान देना है ऊपर जाएंगे तो तापमान घटेगा। ठीक है, औसत अगर बात करा जाता है तो औसतन हमारा जो तापमान है ऊपर की तरफ जाने पर जो तापमान है वो धीरे धीरे घटता चला जाता है। आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है। आगे बात करें कि क्षोभ मंडल में सामान्यतः ऊपरी किनारे पर बहुत तेज गति से हवाएं चलती हैं जिन्हें जेट स्ट्रीम पवनें कहते हैं। तो जब हम ऊपर जाते हैं तो काफ़ी ज़्यादा तेज़ हवाएं चलती हैं, बस इन्हीं हवाओं को क्या नाम दे दिया, जेट स्ट्रीम नाम दे दिया। सेकंड जो लेयर आती है उसका नाम है समताप मंडल और इंग्लिश में इसे कहते हैं स्ट्रेटोस्फीयर। तो इंग्लिश का नाम भी आपको ध्यान रखना है। इसका जो विस्तार है वो 18 से लेके 50 किलोमीटर तक है। आपको विस्तार भी याद रखना है क्योंकि एग्जाम में काफ़ी बार मैंने नोटिस किया है कि आप इसमें विस्तार भी पूछा गया है। इस मंडल में लगभग 20 किलोमीटर तक तापमान सामान्य दर से ही घटता है, लेकिन लेकिन 20 किलोमीटर के बाद तापमान में अचानक से वृद्धि होती है जिसका कारण ओजोन परत को माना गया है। देखिए क्या होता है, यहाँ पर अगर हम ऊपर की तरफ जा रहे हैं तो यहाँ पे क्या है, 20 किलोमीटर तक तो तापमान क्या हो रहा है, घट रहा है, घट रहा है, ठीक है। लेकिन 20 किलोमीटर के बाद जब ऊपर गए तो यहाँ से जो तापमान है यहाँ पर वृद्धि होने लगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ओजोन परत पाई जाती है। अब ओजोन परत की वजह से वृद्धि क्यों हो रही है? देखिए ओजोन परत सूर्य की पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर रही है ना, तो जब वो सूरज से आने वाली पराबैंगनी किरणों को अवशोषित कर रही है तो सूर्य की किरणों के अंदर जो हीट है, ऊष्मा है, वो यहीं पे ही रह जाएगी क्योंकि ये अवशोषित कर रही है।
जिसकी वजह से यहाँ पे तापमान जो है वो बढ़ने लगता है। तो आपको ध्यान रखना है कि इस मंडल में 20 किलोमीटर तापमान घटता है और उसके बाद जब ओजोन लेयर आ जाती है तो उसके बाद तापमान जो है वो बढ़ने लगता है। तो एक बात यहाँ से क्या मालूम हुई कि भाई ओजोन जो परत है वो कौन से मंडल में पाई जाती है? समताप मंडल में जो है वो ओजोन परत पाई जाती है। इसके अगले पॉइंट की बात करते हैं कि इस मंडल में मौसमी घटनाएँ नहीं होती, यहाँ का वातावरण शांत होने के कारण अधिकतर वायुयान जो है वो इसी क्षेत्र में उड़ाए जाते हैं। तो ये बात भी ध्यान रखनी है कि वायुयान जो है वो किस मंडल में उड़ाए जाते हैं, तो ध्यान रखना समताप मंडल में वायुयान उड़ाए जाते हैं। तीसरा जो हमारी लेयर आती है उसका नाम है मध्य मंडल, यानी इंग्लिश में इसे कहते हैं मीजोस्फीयर, और इसका जो विस्तार है वो 50 से 80 किलोमीटर तक होता है। इस मंडल में तापमान में एकाएक गिरावट आती है और तापमान कहाँ तक पहुँच जाता है? माइनस के हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तक तापमान चला जाता है। तो यहाँ पर तापमान क्या होता है, एकदम से बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। नेक्स्ट हमारा आता है फोर्थ आयन मंडल। आयन मंडल को इंग्लिश में कहते हैं आइनोस्फीयर, और इसी के नाम से आपको ध्यान देखा देखिए आयन आइनोस्फीयर। मीजो मंड मीजोस्फीयर क्या था? मध्य मंडल का, म से मध्य और म से ही मीजो, तो आप ऐसे ध्यान में रख सकते हैं। इसका जो विस्तार होता है वो 80 से लेके 640 किलोमीटर तक होता है। इसी मंडल में रेडियो तरंगें परावर्तित होती हैं, इसलिए संचार के दृष्टिकोण से यह मंडल सर्वाधिक महत्वपूर्ण होता है, क्योंकि यहाँ विभिन्न प्रकार के विद्युत आवेशित कण पाए जाते हैं। देखिए यहाँ पर जो आयन मंडल है तो यहाँ पे आयन्स पाए जाते हैं। अब इन आयन यानी जो विद्युत आवेशित कण हैं, इन्हीं की वजह से क्या होता है, जितने भी संचार हैं, मतलब जितनी भी हम अगर बात करें, आप क्या देखती हो कि जितनी संचार की दृष्टि से ये मंडल जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि यहाँ से रेडियो तरंगें जो है वो आसानी से परावर्तित हो जाती हैं और रेडियो तरंगें परावर्तित होने पर जो भी सिग्नल है वो हम तक आसानी से पहुँच सकता है। इसलिए मंडल संचार की दृष्टि से काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। लास्ट बात करें, लास्ट हमारी जो लेयर आती है वो है बाह्य मंडल, यानी इंग्लिश में इसे कहते हैं एक्सोस्फीयर, और इसका जो विस्तार है वो 640 किलोमीटर से 1000 किलोमीटर तक होता है। और हमने अभी यही पढ़ा था कि लगभग 1000 किलोमीटर तक ही हम अपने वायुमंडल का विस्तार मानते हैं, उसके बाद तो अंतरिक्ष आ जाता है, बिल्कुल ब्रह्मांड। इस मंडल में भी विद्युत आवेशित कण पाए जाते हैं, इसलिए अधिकतम उपग्रह इसी मंडल में स्थापित किए जाते हैं और जो नासा का स्पेस स्टेशन है वो भी यहीं पे ही मौजूद है। तो यहाँ पे जितने भी सैटेलाइट्स वगैरह हैं वो यहीं यहाँ पे भी यहीं पे ही वायुमंडल में ही मौजूद होती है, क्योंकि भाई सैटेलाइट्स को भी क्या चाहिए, विद्युत आवेशित कण चाहिए, क्योंकि उन्हें अपने क्या करना है, जो भी वेव्स हैं, जो भी तरंगे हैं, उनको कोई ना कोई चार्ज पार्टिकल तो चाहिए और इस मंडल में उनको विद्युत आवेशित कण मिल जाते हैं, जिसकी वजह से तरंगे जो होती है वो हम तक पहुँच जाती है आसानी से। तो ये वायुमंडल विभिन्न परतों के रूप में पाया जाता है और ये परतें नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, हीलियम, हाइड्रोजन की होती हैं। तो ये हमने आप पांच लेयर पढ़ी जो हमारे वायुमंडल की संरचना है वो पूरी हमने पढ़ी इन पांच लेयर में। देखिए सबसे पहले हमने अगर बात करें क्षोभ मंडल पढ़ा था, उसके बाद समताप मंडल पढ़ा था, देन मध्य मंडल, उसके बाद आयन मंडल और लास्ट में बाह्य मंडल। तो देखिए पांचों लेयर के बारे में आपको ध्यान रखना है, इनके इंग्लिश नेम्स ध्यान रखना है, इनका विस्तार ध्यान रखना है और इनकी एक एक स्पेशल मतलब इनकी स्पेशल बात ध्यान रखना है कि भाई इस मंडल में क्या चीज़ होती है। जैसे क्षोभ मंडल में मौसमी घटनाएं होती हैं, समताप मंडल में ओजोन लेयर होती है, इस तरीके से आपको ध्यान रखना है। तो आई होप आपको वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहेगी आपके लिए। मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो काफ़ी अच्छी लग रही होंगी। तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you.